नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। सुप्रीम कोर्ट में राहुल गांधी की सांसदी बहाली को चुनौती देने वाले की CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने हेकड़ी निकाल डाली और उन्होंने यहां तक कहा कि अब वक्त आ चुका है कि ऐसे लोगों पर कड़ी कार्रवाई की जाए जो अदालत का बेवजह समय बर्बाद करते रहते हैं। अदालत के पास बहुत महत्वपूर्ण काम है, ऐसे विषय को सुनने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन यहां ध्यान रहे, हमने कहा कि जिस व्यक्ति ने राहुल गांधी की सांसदीय बहाली को चुनौती दी है वो याचिका अभी भी सुप्रीम कोर्ट में है, लेकिन ये पब्लिसिटी के चक्कर में एक के बाद एक बेतुकी याचिकाएं लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच रहे थे। और इस बार तो हद हो गई कि ये जो व्यक्ति हैं इनका नाम अशोक पांडे है। अशोक पांडे साहब इस बार बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ ही सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। चीफ जस्टिस ने जो शपथ ग्रहण किया था उस शपथ ग्रहण को ही इन्होंने डिफेक्टिव बता दिया और उसके बाद याचिका लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने जैसे ही इस मामले को देखा वो गुस्से से लाल पीले हो गए। उन्होंने कहा कि यह क्या है, इस व्यक्ति पर तत्काल पांच लाख रुपए का जुर्माना लगाइए। हम इस मामले में पूरी रिपोर्ट आपको बताते हैं और अशोक पांडे कितने बड़े वकील हैं कि रह रहकर ऐसे विषय को चुनते हैं जिसमें सिर्फ तमाशा खड़ा किया जा सकता है, पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है, चेहरा चमकाया जा सकता है किसी ऐसे व्यक्ति का नाम लेकर जिससे उन्हें कुछ फायदा हो जाए। अब उनके इस हरकत पर CJI चंद्रचूड़ ने उनकी हेकड़ी निकाल दी है। जरा देखिए, यहां दैनिक भास्कर ने लिखा भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ता पर पांच लाख का जुर्माना लगाया, कहा यह पब्लिसिटी स्टंट। याचिका में बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ को डिफेक्टिव बताया था। अशोक पांडे राहुल गांधी की सांसदी बहाली को भी चुनौती दे चुके हैं। ये एक के बाद एक कई ऐसे केस करते रहते हैं, कई ऐसी याचिकाएं डालते रहते हैं जो माथा पीट लेने पर लोगों को मजबूर कर देती है। खबर देखिए क्या जानकारी है। यहां दैनिक भास्कर ने लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने एक व्यक्ति पर पांच लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। शीर्ष कोर्ट ने याचिकाकर्ता पर फाइन लगाते हुए उसकी जनहित याचिका पीआईएल को पब्लिसिटी पाने का ओछा तरीका बताया। याचिकाकर्ता ने जनहित याचिका में कहा था कि बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ दोषपूर्ण है। चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली बेंच ने कहा कि हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को गवर्नर शपथ दिलाते हैं और इसके बाद ही उनकी नियुक्ति होती है। ऐसे में इस तरीके की आपत्ति नहीं उठाई जा सकती।
अब यहां पर जरा देखेंगे आप कि अशोक पांडे ने जो तर्क देकर याचिका डाली थी वो तर्क ही क्या गजब के हैं और कोई भी इसे देखकर समझ जाएगा कि सिर्फ और सिर्फ ये अपनी पब्लिसिटी के चक्कर में किसी भी हद तक जा रहे हैं। यहां पर लिखा गया है कि बेंच में शामिल जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा ने कहा कि हमारी राय है कि ऐसी याचिकाओं से कोर्ट का समय खराब होता है और गंभीर मुद्दों से कोर्ट का ध्यान भटकता है। ऐसी याचिकाएं न्यायपालिका के मैन पावर और रजिस्ट्री का दुरुपयोग करती हैं। यहां से फिर देखिए, CJI डीवाई चंद्रचूड़ और उनके सहयोगियों ने एक साथ टिप्पणी करते हुए यह भी कहा कि ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने का वक्त भी आ गया है। यहां पर कहा जा रहा है कि जजों ने कहा कि अब ऐसा समय आ गया है कि जब कोर्ट को ऐसी व्यर्थ याचिकाएं दाखिल करने पर जुर्माना लगाना शुरू करना चाहिए। बेंच ने कहा कि हम याचिकाकर्ता पर पांच लाख रुपए का जुर्माना लगाते हुए इस याचिका को रद्द करते हैं। यह जुर्माना याचिकाकर्ता को चार हफ्ते के अंदर भरना होगा। और यहां तक ही नहीं, उन्होंने एक अल्टीमेटम दिया है, पैसा जो जुर्माना के रूप में लगाए गए हैं वो देना ही होगा, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो अगली कार्रवाई भी होगी। यहां पर कहा जा रहा है, कोर्ट ने यह भी कहा कि तय अवधि में रकम जमा नहीं की जाती है तो उसे लखनऊ डीएम ऑफिस में भू राजस्व बकाया के रूप में जमा कराया जाएगा। यानी कि आप बच नहीं सकते, अपनी हरकतों को बंद कर दीजिए। हम आपको बताएंगे कि राहुल गांधी के मामले में इन्होंने किस आधार पर याचिका डाल दी थी, वो भी दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले जरा इसे कंप्लीट कर लेते हैं कि यहां पर क्या ये तर्क दे रहे थे। सुप्रीम कोर्ट में किस बातों के उल्लंघन की चर्चा करते हुए याचिका पहुंच गई बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ, वो देखिए। यहां बताया जा रहा है कि यह याचिका अशोक पांडे ने दाखिल की थी। उनका कहना था कि बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को दोषपूर्ण शपथ दिलाई गई है। उन्होंने संविधान की तीसरी अनुसूची का उल्लंघन करते हुए शपथ के दौरान अपना नाम लेने से पहले मैं शब्द नहीं कहा। याचिकाकर्ता ने इस बात पर भी आपत्ति जताई कि दमन और दीव और दादर व नागर हवेली केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों को इस शपथ समारोह के लिए आमंत्रित नहीं किया गया था और इसे आधार बनाकर वो बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ ही सीधे सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए और सुप्रीम कोर्ट ने इनकी हेकड़ी निकाली है कि अब आप जुर्माना भरिए, क्योंकि इस बीच में लगातार ऐसे केस आ रहे थे कि CJI डीवाई चंद्रचूड़ भी काफी गुस्से में थे। एक हाथियों का मामला आया, उन्होंने कहा कि अगर मेरे पास लगातार इस तरीके के मामले आते रहेंगे तो हम गंभीर विषय पर सुनवाई कब कर पाएंगे, ऐसे में तो सुप्रीम कोर्ट निष्क्रिय हो जाएगा।
और जिस तरीके से मोदी सरकार के वकील ने, ऐश्वर्या भाटी ने प्रेगनेंसी वाले केस में सीधे CJI चंद्रचूड़ के पास आवेदन डाल दिया था, उस मामले में भी टिप्पणी हुई थी कि अगर तमाम नियमों को ताक पर रखकर आप लोग ऐसे फैसले खुद से लेते रहेंगे तो फिर सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था भी चरमरा जाएगी। इसके अलावा एक व्यक्ति तो ऐसे थे जो आइंस्टीन की थ्योरी को चुनौती देने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। तभी जजों को गुस्सा आ गया, क्या हम लोग अब यह काम करने के लिए बैठे हैं? आइंस्टीन की थ्योरी पर रिसर्च हम लोग करें क्या? अगर आपको नहीं पसंद है तो बना लीजिए कोई दूसरी थ्योरी, लेकिन यहां तमाशा खड़ा करने के लिए नहीं आइए। ये लोग सुप्रीम कोर्ट का समय बर्बाद करते हैं। अब बात अगर अशोक पांडे की हो रही है, जिन्होंने तो अभी बॉम्बे हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ याचिका डाली, लेकिन इससे पहले राहुल गांधी की सांसदी बहाली को चुनौती इन्होंने दे डाली थी। अब उसमें क्या कुछ हुआ था यह भी जरा अपने स्क्रीन पर आप देख लीजिए। हालांकि हमने इस संबंध में एक रिपोर्ट आपको काफी पहले दिखाई भी है, सितंबर महीने की बात है, और उसमें अब यहां अशोक पांडे ने क्या कुछ कहा है ये फिर से आपको याद दिलाते हैं। हिंदुस्तान ने उस वक्त हेडलाइन में लिखा था, 5 सितंबर की खबर है कि राहुल गांधी की फिर बढ़ेगी टेंशन, मोदी सरनेम केस में सांसदी बहाल करने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका। अब याचिका किसने डाली वो भी देख लीजिएगा, यही अशोक पांडे हैं लखनऊ वाले। यहां पर लिखा गया है कि मोदी सरनेम केस में राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता बहाल किए जाने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। शीर्ष अदालत ने उनकी सजा पर रोक लगा दी थी, जिसके बाद 7 अगस्त को लोकसभा सचिवालय ने राहुल गांधी की सदस्यता को बहाल कर दिया था। अब इस फैसले के खिलाफ लखनऊ के वकील अशोक पांडे ने अर्जी दाखिल की। उनका कहना है कि यदि एक सांसद या विधायक की सदस्यता आर्टिकल 102, 191 के तहत चली जाती है तो फिर उसे तब तक बहाल नहीं किया जा सकता जब तक कि उसे ऊपरी अदालत द्वारा आरोपों से बरी ना कर दिया जाए। अब उनके इस तर्क को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका तो पेंडिंग है, सुनवाई तो नहीं हो रही है, क्योंकि सबको पता है कि यह केस 2 मिनट में टिकेगा नहीं। क्या सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए जो जज साहब हैं वो इनको क्या कम ज्ञानी लगते हैं कि उनके फैसले अगर राहुल गांधी की सजा पर, दोष सिद्धि पर रोक लगाने के संबंध में आई है और उन्होंने ही सांसदी बहाल करने के आदेश भी दिए, तो ऐसे परिस्थिति में वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ही अब गलत बताकर वहां याचिका डालकर इसमें कौन सी खुन्नस निकालना चाहते हैं? उन्हें राहुल गांधी से क्या परेशानी है, यह तो समझना पड़ेगा ना। ये सिर्फ पब्लिसिटी स्टंट नहीं है तो और क्या है। अब ऐसे ऐसे केस जाते हैं। यहां देखिए कि शीर्ष अदालत में दाखिल अर्जी में पांडे ने कहा कि एक बार यदि किसी सांसद या विधायक की सदस्यता चली जाती है तो फिर लोकसभा के स्पीकर को अधिकार नहीं है कि वह बहाल कर सके।
वकील ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल अर्जी में कहा कि लोकसभा स्पीकर की ओर से जारी नोटिफिकेशन को ही रद्द किया जाए। उन्होंने कहा कि जब तक ऊपरी अदालत की ओर से सांसद की सजा को खत्म नहीं किया जाता, तब तक ऐसा आदेश नहीं दिया जा सकता। इसके अलावा उन्हें दोबारा से काम करने की परमिशन भी स्पीकर की ओर से नहीं दी जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था, इन्हें याद नहीं है जब वो टिप्पणी की गई थी कि हाईकोर्ट, गुजरात हाईकोर्ट के जज साहब जब राहुल गांधी केस में अपने फैसले लिख रहे थे तो सैकड़ों पन्ने फैसले लिखने में खर्च तो कर दिए, लेकिन अधिकतम दो साल की सजा दिए जाने की बात को वो जस्टिफाई नहीं कर पाए। कहीं नहीं लिखा कि उन्हें यह सजा दी क्यों जा रही है। वो एक दिन कम सजा भी दे सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट का यह भी कहना था कि गुजरात हाईकोर्ट के ऐसे निर्णय की वजह से वह सांसदी वाला क्षेत्र जहां से राहुल गांधी प्रतिनिधित्व करते हैं, वह इतने दिनों तक खाली रह गया, बिना अपने प्रतिनिधि के वहां की जनता रह गई, जो कि गलत है। अब ठीक ऐसा ही मामला जब लक्षद्वीप के सांसद, एनसीपी सांसद मोहम्मद फैजल को लेकर के सामने आया तो सुप्रीम कोर्ट ने वहां भी उनकी सांसदी छीन दिए जाने से इनकार कर दिया और कहा कि वो सांसदी उनकी बरकरार रहेगी। अब आपको केस चलाना है, केस चलाइए, लेकिन ऐसे किसी की सांसदी नहीं छीनी जा सकती है। अब यहां से गौर करने वाली बात है कि इतने गंभीर मामलों में सुप्रीम कोर्ट ने अपने विवेक से जो फैसले किए हैं उसके खिलाफ ऐसे ऐसे याचिकाएं डालकर सुप्रीम कोर्ट का समय बर्बाद किया जाता है। दरअसल ये जो संविधान में आर्टिकल 32 है उसके तहत ये लोग कुछ भी कर रहे हैं। पीआईएल के नाम पर, आर्टिकल 32 के नाम पर सुप्रीम कोर्ट में ऐसे वकील खूब पहुंचते हैं जो अपना चेहरा चमकाने के लिए उलूल जुलूल याचिकाएं डालते रहते हैं और फिर ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने के लिए CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने अपने फैसले लेने शुरू कर दिए हैं और इन लोगों को कहा है भीड़ कम कीजिए, ऐसे नहीं चलेगा। अब देखिए अशोक पांडे क्या राहुल गांधी वाली याचिका में भी जुर्माना ही खाते हैं या फिर वो याचिका वापस ले लेंगे, इंतजार करना पड़ेगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।